आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि वीवो के फ़ोन में Always On Display कैसे चालू करें, कहाँ मिलेगा, कैसे उसकी सेटिंग करें, आइए जानते हैं। इसके लिए आपको सेटिंग में जाना है। सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करें। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे कई सारे ऑप्शन मिलेंगे। आपको ऊपर की ही तरफ यहाँ मिलेगा डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस, यहाँ देख लीजिए, आपको इस पर टच करना है। यहाँ पे आपको चौथे या पाँचवें नंबर पे मिल जाएगा लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर, इस पे आपको टच करना है, ओपन करना है इसको। यहाँ पे आपको ऊपर ही मिल जाएगा Always On Display. पर मैं आपको बता दूं कि आपको ये हर फ़ोन में देखने को नहीं मिलेगा, हर वीवो के फ़ोन में आपको ये नहीं मिलेगा। अगर आपका फ़ोन बीस बाईस हज़ार से ऊपर का है या उसके आसपास का है तो ही आपको देखने को मिलेगा। अगर आपका फ़ोन बीस हज़ार रुपये से कम का है तो ये चीज़ देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि जो उप-, क्योंकि जो ऊपर के फ़ोन होते हैं बीस बाईस हज़ार के अंदर, उसमें होती है एक अलग तरह की डिस्प्ले, और जो बीस हज़ार से कम के होते हैं उसमें अलग तरह की डिस्प्ले होती है, जो कि Always On Display सपोर्ट नहीं करता है। तो यहाँ से आप इसे चालू कर सकते हो। यहाँ पे आप इसे चालू कर दीजिए। आप इसका स्टाइल देख सकते हैं कि आपके यहाँ पे क्या दिखाई दे। अभी मेरा टाइम दिखाई देगा, चार्जिंग करूँगा चार्जिंग दिखाई देगा। ऐसा कर सकते हैं हम यहाँ पे, फिर ऐसा कर सकते हैं, अप्लाई कर देते हैं हम इसको, बैक करते हैं। यहाँ पे आप डिस्प्ले मोड चेंज कर सकते हैं कि डिस्प्ले शेड्यूल से दिखाई दे या हमेशा दिखाई दे। इसके अलावा नोटिफिकेशन आप चाहते हैं कि दिखाई दे कि नहीं, अगर कोई नोटिफिकेशन आए तो उसका आइकन बने कि नहीं बने, यहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकते हो। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।